Hello students, in this video we will discuss about chapter 4 or of English grammar. So the name of the chapter is use of a and the. हम a, an और द का यूज़ कहाँ कहाँ करते हैं ये हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे। There are 26 letters in English alphabet. हमारे इंग्लिश के अल्फ़ाबेट में कितने लेटर्स होते हैं? 26 होते हैं, जिनमें कि पाँच जो होते हैं क्या होते हैं हमारे? वॉवेल्स होते हैं। और वो कौन कौन से होते हैं? A, E, I, O and U. ये जो ए, ई, आई, ओ और यू है वो सारे हमारे क्या हैं? वॉवेल्स हैं। और जो बाकी के बचे 21 लेटर्स हैं वो हमारे क्या होते हैं? कॉन्सोनेंट होते हैं। जैसे B, C, D, F, G, H, J, K, L, M, N, P, Q, R, S, T, V, W, X, Y and Z are the consonant. जो हमारे पाँच लेटर्स होते हैं 26 अल्फाबेट में वो वॉवेल्स होते हैं, और जो बाकी के बचे हुए 21 लेटर्स होते हैं वो क्या होते हैं? कॉन्सोनेंट होते हैं। We put an before the words which begin with A, E, I, O and U. हम क्या करते हैं? An का यूज उन्हीं के आगे करते हैं जो कि किससे स्टार्ट होते हैं? A से, E से, I से, O से और U से। जैसे कुछ हम एग्जाम्पल देख लेते हैं। यहाँ पे ये क्या बना हुआ है? एप्पल है। एप्पल का पहला लेटर क्या होता है? ए होता है, इसलिए हम उसके आगे क्या यूज करेंगे? An. तो क्या हो जाएगा हमारा? An apple. फिर नेक्स्ट वर्ड क्या है? एलिफेंट। तो एलिफेंट का भी पहला लेटर किससे स्टार्ट होता है? ई से। ई क्या है? वॉवेल है, तो इसलिए हम इसके आगे भी An लगाएँगे, तो क्या हो जाएगा? An elephant. फिर हमारा नेक्स्ट वर्ड क्या है? आंट। आंट का भी पहला लेटर किससे स्टार्ट होता है? वॉवेल से, ए से, इसलिए उसके आगे भी क्या लगेगा? An लगेगा, तो क्या हो जाएगा? An ant. We put a before the words which begin with a consonant. और हम उन वर्ड्स के आगे ए लगाते हैं जो कि किससे स्टार्ट होते हैं? कॉन्सोनेंट से। कॉन्सोनेंट क्या है? जो 21 लेटर्स वॉवेल्स के बाद बचते हैं वो हमारे कॉन्सोनेंट कहलाते हैं। चलिए हम इसके कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं। फर्स्ट एग्जाम्पल है हमारा पैरेट। क्या है? पैरेट है। तो पैरेट का पहला लेटर क्या है? पी है, तो तो क्या हो जाएगा ये? आ पैरेट। क्यों? क्योंकि ये कॉन्सोनेंट है। नेक्स्ट क्या है? जग है, जे यू जी जग। तो इसका पहला लेटर क्या है? जे है। ये क्या है? कॉन्सोनेंट है, इसलिए इसके आगे क्या लगेगा? ए लगेगा। फिर नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है? ब्रेड है। तो बी क्या है? कॉन्सोनेंट है, इसलिए इसके आगे भी ए लगेगा। अब तक हमने देखा कि हम वॉवेल्स के आगे एन लगाते हैं जो कि सिर्फ पांच होते हैं, और जो कॉन्सोनेंट्स होते हैं उनके आगे ए लगाते हैं। अब हम किसके बारे में पढ़ेंगे? द के बारे में। The is used before the things which are only one of their kind. हम द किसके आगे यूज करते हैं? उन चीजों के आगे जो सिर्फ एक हो। जैसे पूरी दुनिया में जो कुछ ही खास चीजें होती हैं उन्हीं के आगे हम क्या करते हैं? द का यूज करते हैं। एग्जाम्पल देखते हैं, स्काई। स्काई जो है क्या है? पूरी एक ही है, तो इसलिए उसके आगे क्या होगा? The sky. फिर नेक्स्ट क्या है? मून है। मून भी एक ही है, तो इसलिए उसके आगे भी द लगेगा। फिर क्या है? सन है, तो सन भी क्या है? एक ही है, इसलिए उसके आगे भी द लगेगा। चलिए हम कुछ एक्सरसाइज देख लेते हैं। Fill in the blanks with A, An और द। इसमें क्या करना है? इन ब्लैंक्स में हमें ए भरना है, एन भरना है या फिर द भरना है। ठीक है, जैसे Mohit wants to eat dash orange. यहाँ पे पहला वर्ड क्या है? ओ है, तो इसलिए क्या हो जाएगा? वॉवेल है ना, तो कौन से, सॉरी, तो वॉवेल है तो इसके आगे लग जाएगा एन। फिर नेक्स्ट है my sister is dash artist. इस यहाँ पे भी ए है तो क्या हो जाएगा? An artist. फिर यहाँ पे ओ है, an old man is crossing the road. यहाँ पे सन है, सन क्या है? एक ही है। The sun is shining in the sky. Rani is riding a horse. क्यों? क्योंकि यहाँ पे ये कॉन्सोनेंट है ना, इसलिए यहाँ पे ए लगेगा। फिर नेक्स्ट क्या है? Fill in the blanks with A, An और द। इन सब में क्या करना है? हमें चेक करना है कि जो सबसे पहला वर्ड है वो क्या है, वॉवेल है या कॉन्सोनेंट है, उसको देखेंगे और उसी के अकॉर्डिंग अगर वॉवेल है तो हम एन करेंगे और कॉन्सोनेंट है तो ए करेंगे। और जो ऐसी चीज है जो बहुत कम मिलती है, जैसे सन हो गया, तो इसके आगे हम क्या लिखेंगे? द लिखेंगे। ठीक है, फिर नेक्स्ट एक्सरसाइज है हमारी, circle the correct correct words in the following cases. इसमें क्या करना है हमें, यहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ है ए और एन का सब में, तो जो इसमें करेक्ट होगा हम उसको सर्कल करेंगे। जैसे एरोप्लेन है तो ए एरोप्लेन होगा या An एरोप्लेन, एन होगा ना तो हम एन को सर्कल कर देंगे। इसी तरह हमें पूरी एक्सरसाइज करनी है। फिर नेक्स्ट एक्सरसाइज है हमारी, It's students, it's one time complete the words with the help of hints given. Also think and write whether to use A, N or the. इसमें क्या करना है? हमें ये कंप्लीट करना है, ठीक है? ये वर्ड जो दिए हैं वो उनको कंप्लीट करना है। I act in movies, मैं मूवीज में काम करता हूँ, तो मूवीज में कौन काम करता है? एक्टर्स करते हैं। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? ए सी टी ओ आर। हम क्या लिखेंगे? A C T O R, actor. इसी तरह हमें सारा भरना है और प्लस यहाँ पे क्या करना है? I am dash actor. तो यहाँ पे क्या है? पहला वर्ड ए है, वो क्या है? वॉवेल है। तो वॉवेल के पहले क्या लगता है? एन लगता है। यहाँ पे हम एन फिल करेंगे, ठीक है? क्या हो जाएगा? I am An actor. इसी तरह हमें पूरी एक्सरसाइज सॉल्व करनी है। Thank you.